Hello friends, welcome once again to our YouTube channel. We are going to discuss on drooling in children. बच्चों में लार निकलने की जो समस्या होती है उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। लार निकलने की समस्या को Drooling कहते हैं और इसको मेडिकल टर्मिनोलॉजी में Sialorrhea कहते हैं। एक साल तक के बच्चों में साधारणतया लार निकलने की समस्या बनी रहती है, लेकिन यही समस्या यदि चार साल से ऊपर के बच्चों में मिल रही हो तो वह मैटर ऑफ कंसर्न यानी किसी विशेष परिस्थिति में, किसी विशेष बीमारी में यह मिलता है, तो इसको हमें जरूर कंसल्टेंट से मिलकर दिखाना चाहिए। लार जो का निर्माण कहाँ होता है, तो लार का निर्माण तीन जोड़ी में हमारे पास ग्रंथि सलाइवरी ग्लैंड होती हैं जिनमें कि लार का निर्माण होता है। एक है पैरोटिड ग्लैंड, ये जो दर्शाया गया है चित्र में, यह 25% लार का निर्माण करती है, मैं ये जो कि यहां पर होती है कान के आगे। मैंडिबल के नीचे होती है सबमैंडिबुलर सलाइवरी ग्लैंड जो कि 70% लार का निर्माण करती है, जो कि चित्र में यह है। और जीभ के नीचे होती है सबलिंगुअल सलाइवरी ग्लैंड जो कि केवल 5% लार का निर्माण करती है। तो इस प्रकार लार का निर्माण होता है। आगे हम देखें कि ये जो इसके कितने भेद होते हैं Drooling के, तो Drooling के दो भेद माने गए हैं, एंटीरियर Drooling और पोस्टीरियर Drooling। एंटीरियर Drooling क्या होता है और पोस्टीरियर Drooling क्या होता है, इसको हम इस डायग्राम के मदद से समझते हैं। मान लीजिए कि ये कोई बच्चा है, ये जब Drooling यानी लार निकलता निकाल निकल रहा है इसका, तो अगर जब मुंह के बाहर निकलता है तो इसको हम कहेंगे एंटीरियर Drooling. और जब यही लार मुंह के पीछे यानी ये जो हमारा जो ओरल कैविटी है इसके पीछे लैरिंग्स से होते हुए ट्रेकिया यानी जो विंड पाइप है उससे होते हुए जब लंग्स में जाता है तो उसको हम कहते हैं पोस्टीरियर Drooling। जो पोस्टीरियर Drooling है ये एस्पिरेशन निमोनिया कोज करता है, लंग में इंफेक्शन कोज करता है। और जो एंटीरियर Drooling है वो हम सभी देखते हैं कि बच्चे के मुंह से लार निकलता है, तो मोस्टली हम एंटीरियर Drooling को ही देखते हैं। अच्छा, एक प्रश्न और उठता है कि बच्चे में ये Drooling हमें देखने को क्यों मिलता है? तो बच्चों में हमें Drooling इसलिए मिलता है क्योंकि बच्चे के जो स्वेलोइंग रिफ्लेक्स है, जो स्वेलो हम लोग जो करते हैं, निगलते हैं, बच्चों में स्वेलोइंग जो की प्रोसीजर होती है वो अच्छे से डेवलप नहीं होती है। और दूसरा कि जो स्वेलोइंग में जो मसल्स हमारी हेल्प करती है यहाँ की, वो मसल्स बच्चों में पूर्ण रूप से डेवलप नहीं होती है। आपने देखा होगा कि जो बच्चे होते हैं वो कुछ भी चीज पकड़ के सीधा मुंह में लेते हैं, तो इससे क्या चांसेस बनता है कि इंफेक्शन भी हो सकता है, तो इंफेक्शन की वजह से भी Drooling यानी लार निकल सकता है। और बच्चों में दांत नहीं होता है, तो जैसे ये दांत है, हम हमारे मुंह में सलाइवा है तो दांत जो है वो प्रिवेंट करेगा, क्योंकि दांत ऊपर की तरफ उठा होगा तो जो सलाइवा होगा वो दांत की वजह से आगे नहीं आ पाएगा, एक बैरियर की तरह काम करेगा दांत। तो इस वजह से जो है हमारा सलाइवा बच्चों में बाहर निकलता है क्योंकि दांत नहीं होता है। और बच्चों में देखा, ये आप देखेंगे कि बच्चों में एक टेंडेंसी होती है, वो मुंह खुला ही रखते हैं। तो जब मुंह खुला रखेंगे तो लार अंदर कैसे स्वेलो होगा, वो कैसे निकल पाएंगे, तो वो लार बाहर मुंह के द्वारा बाहर निकलता है। तो इस वजह से बच्चों में कॉमनली लार निकलने की समस्या हमें मिलती है। आगे हम देखें कि जो ये लार है इसका क्या फंक्शन है। तो लार जो है यह हमारे मुंह में को लुब्रिकेट करने का काम करता है, हमारे माउथ को क्लीन करने का काम करता है, साथ ही साथ हमारे जो हम खाना खाते हैं हमारे लार के अंदर बहुत सारे एंजाइम्स पाए जाते हैं, वो फूड के डाइजेशन में भी हेल्प करते हैं। ऐसी कौन-कौन सी समस्याएं हैं जिनमें कि हमें Drooling यानी लार निकलने की समस्या बच्चे में हो सकती है? दो कारण ही है जिनमें कि दो कारण ही है जिनसे कि Drooling हो सकता है। या तो लार का निर्माण बहुत ज्यादा हो रहा है या फिर जो लार है उसको अच्छे ढंग से स्वेलो नहीं किया जा रहा है। जब जार, लार ज्यादा सिक्रीट होगा तो ऑब्वियस सी बात है लार बाहर निकलेगा। और दूसरा कि जब लार को स्वेलो अगर कोई बच्चा नहीं कर पा रहा है या कोई एडल्ट ही आदमी नहीं कर पा रहा स्वेलो तो बाहर निकलेगा। तो ये दो ही कारण है कि जिससे कि Drooling होता है। अच्छा, कॉमन कॉजेस कौन-कौन सी हैं, सामान्य रूप से कौन-कौन सी ऐसे कारण हैं जिनमें कि हमें Drooling देखने को मिलता है? तो जैसे किसी बच्चे के दांत आ रहा हो, टीथिंग की टीथिंग दांत जब आता है तब लार ज्यादा निकलता है। इन्फेक्शन हो, यानी किसी प्रकार का कोई इन्फेक्शन है, वायरल बैक्टीरियल इन्फेक्शन, वर्म्स यानी कीड़े की समस्या, जब बच्चे में कीड़े की समस्या होती है तब भी लार निकलने की जो ये बीमारी है देखी जाती है। स्वीट फूड यानी बच्चा जब ज्यादा मीठा भोजन लेता है तब। डेंटल केरी, अगर दांतों में कीड़े लग गए हो तो भी लार निकलता है। कुछ कुछ विशेष दवाइयां हैं जैसे कि एंटी एपिलेप्टिक ड्रग, दौरे की जो बीमारियां होती है उनमें भी Drooling की समस्या देखी जाती है। स्लीप डिसऑर्डर्स, स्लीप में यदि स्लीप पोस्चर बच्चे का अच्छा नहीं है, यानी बच्चा जो है वह अगर मान लीजिए लेफ्ट लेटरल पोजीशन में, राइट लेटरल पोजीशन में या उल्टा सो रहा है तो ऑब्वियस सी बात है वो निगल नहीं पाएगा, वो लार को बाहर निकालेगा। तो उसको अगर हम सीधा सुलाएंगे तो उस समस्या से हम निजात पा सकते हैं। तो ये कुछ कॉमन कॉजेस हैं। और किन डिजीज में हमें Drooling की समस्या मिलती है? तो मोस्ट कॉमनली हमें सीपी चाइल्ड यानी सेरेब्रल पाल्सी से ग्रस्त बच्चों में हमें Drooling की समस्या मिलती है। मस्कुलर डिस्ट्रोफी, जिनके की मसल में वीकनेस है, मस्कुलर डिस्ट्रोफी की वजह से जिनके फेशियल मसल्स में वीकनेस है तो वो स्वेलो नहीं कर पाएंगे, तो उसकी वजह से वो उनको Drooling की समस्या यानी लार निकलने की समस्या बनी रहेगी। डेवलपमेंटल डिले यानी जो बच्चे समय के साथ मोटर माइलस्टोन को अचीव नहीं कर पाते उन बच्चों में हमें Drooling की समस्या, बेल पैल्सी या फेशियल पैल्सी, इस बीमारी में जो मसल्स जो निगल जो लार को निगलने में सहायक मसल होती है उसके नर्व को सप्लाई, नर्व सप्लाई बाधित हो जाती है, जिसकी वजह से मसल में सप्लाई नहीं हो पाता और वो मसल ठीक तरह से काम नहीं कर पाती। और लार को सही प्रकार से निगल नहीं पाती हैं। तो इस सब बीमारियों में हमें Drooling की समस्या मिलती है। अभी हम बात करते हैं मेडिकल ट्रीटमेंट, यानी इसकी क्या चिकित्सा की जाए। तो अगर हम देखें इसको तो Ayurveda में कुछ औषधियां हैं, जैसे कि अजमोदा है, इसका प्रयोग हम Drooling की समस्या में करते हैं। बहुत सारी और औषधियां हैं, ज्यादा औषधियों का हम वर्णन यहाँ पर नहीं कर रहे हैं। विशेष रूप से अगर हम देखें तो यह समस्या कफ के वर्धन से होती है, कफ के बढ़ने की वजह से होता है। और हम ये जानते हैं कि जो बाल्य अवस्था है वह प्राकृतिक रूप से कफ प्रधान अवस्था होती है, तो इस स्थिति में हमें कफ नाशक चिकित्सा करना चाहिए। स्थानिक अभ्यंग और स्वेदन, स्थानिक अभ्यंग यानी यहाँ की जो मसल्स हैं उसमें स्थानिक अभ्यंग बल बृहण तेल युक्त जो अगर हम अभ्यंग करेंगे और स्वेदन करेंगे तो यहाँ की जो मसल्स हैं वो स्ट्रोंग होंगी। जब स्ट्रोंग होंगी तो स्वेलो अच्छा कर पाएगा जो बच्चा है। जब स्वेलो करेगा तो लार निकलने की समस्या कम हो जाएगी। और साथ साथ कुछ आयुर्वेदिक हर्ब्स का प्रयोग हम कर सकते हैं, स्पीच थेरेपी का प्रयोग कर सकते हैं, जिनमें हम जिनमें कि जो बच्चा बोल नहीं पा रहा उसमें स्पीच थेरेपी। और अगर अंग्रेजी दवाइयों की बात करें तो उसमें ट्रांसडर्मल स्कोपोलामीन का प्रयोग किया जाता है जो कि पैच के रूप में आता है, ग्लाइकोपायरोलेट का प्रयोग किया जा सकता है, और एक्सट्रीम केसेस में बोटुक्स इंजेक्शन, सेरेब्रल पाल्सी के जो बच्चे हैं सीपी चाइल्ड में, उसमें जो ये पैरोटिड ग्लैंड है, सब मैंडिबुलर जो सलाइवरी ग्लैंड है, उसके अंदर इंजेक्शन दिया जाता है बोटुक्स का, और ये ये बहुत एक्सट्रीम कंडीशन में दिया जाता है। अगर हम सर्जिकल ट्रीटमेंट की बात करें तो हम जो नर्व सप्लाई कर रही है सेलेबरी ग्लैंड को, अगर उस नर्व को ही हम कट कर दें या उसकी सप्लाई को किसी तरीके से कम कर दें तो यह भी एक ट्रीटमेंट माना जाएगा। दूसरा ट्रीटमेंट है कि जो सलाइवरी ग्लैंड जिसका डक्ट मुंह के पास बाहर यहां पे अगर खुल रहा है आसपास, तो उसको डक्ट को हम थोड़ा पीछे की तरफ ले जाए तो वो लार ज्यादा बाहर नहीं निकल के पीछे की तरफ जाएगा, जिससे कि बच्चा स्वेलो कर जाएगा। तो अल्टरनेट पाथ भी सैलिवरी ग्लैंड का अगर हो जाए तो ये भी ट्रीटमेंट हो सकता है। एक्सट्रीम केस में रिमूवल ऑफ सलाइवरी ग्लैंड एक ऑप्शन बचता है। तो इस प्रकार जो है इसका ट्रीटमेंट करते हैं। तो इस अच्छा इसमें एक और पॉइंट आता है कॉम्प्लिकेशन। तो कॉम्प्लिकेशन में क्या है कि ड्रूल रेस जो कि बच्चों में ज्यादातर देखने को मिलता है, जिनके ज्यादा ही लार सिक्रीट होती है, तो उसमें बच्चों के लार यहाँ से कोने से निकलता है तो यहाँ पे छोटे छोटे चकत्ते हो जाते हैं, रेसेस हो जाते हैं, उसको हम कहते हैं ड्रूल रेस। ये ये एक डायग्राम है, इसमें देखिए यहाँ पे बच्चे के लार निकलने की वजह से यहाँ पे रेस उत्पन्न हो गया, उसको हम कहते हैं ड्रूल रेस। तो इसका क्या मैनेजमेंट है, तो सबसे पहले तो ड्रूल रेस जहां पे सलाइवा ज्यादा आ रहा है Drooling की वजह से, तो उसको हम क्लीन कर लें साफ सुथरे कपड़े से। मॉइस्चराइजर या इमोलेंट्स का हम प्रयोग करेंगे तो ये जो पार्ट है थोड़ा सा सॉफ्ट रहेगा तो ज़्यादा रेस होने की संभावना नहीं होगी। और ज़्यादा कोई प्रॉब्लम है तो आप जो है आपको फिजिशियंस को दिखाना चाहिए, पीडियाट्रिशियन को दिखाना चाहिए। I hope you all understand this. Thank you very much for watching.